वरिष्ठ नागरिकों को खुशखबरी दे सकता है रेलवे, किराए में फिर से मिल सकती है छूट। आइए जानते हैं आज के वीडियो में। इससे पहले अगर आपने हमारे फेसबुक पेज को फॉलो और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से कर ले ताकि ऐसे वीडियो आपको सबसे पहले मिल जाए और बेल आइकॉन को दबाना न भूले। वरिष्ठ नागरिकों को टिकट में मिलने वाली रियायतों को लेकर आलोचनाओं का सामना कर रहा रेल मंत्रालय इन रियायतों की बहाली पर विचार कर रहा है। बताया जा रहा है कि रेलवे जल्दी ही वरिष्ठ नागरिकों को फिर से किराए में रियायत दे सकता है। हालांकि इस बार कुछ नियमों में बदलाव हो सकता है। रेलवे बोर्ड रेल टिकट की रियायत को लेकर नियम और शर्तें में कुछ बदलाव कर सकता है। सरकार रियायती किराए की सुविधा सत्तर साल से ऊपर के लोगों के लिए कर सकती है। पहले यह नियम अट्ठावन साल की महिलाओं और 60 साल के पुरुषों के लिए था। इसके पीछे मुख्य कारण बुजुर्गों के लिए सब्सिडी बरकरार रखते हुए इन रियायतों को देने से रेलवे पर पड़ने वाले वित्तीय भार का बैलेंस करना है। यह रियायत स्लीपर और सामान्य क्लास में हो सकती है। फिलहाल ये कुछ ऐसे विकल्प हैं जिस पर रेलवे तैयारी कर रही है। पहले ये रियायत सभी क्लास में मिलती थी, हालांकि अभी तक इन नियमों को अंतिम रूप नहीं दिया गया है। मार्च 2020 से पहले वरिष्ठ नागरिकों के मामले में महिलाओं को किराए पर 50 फीसदी और पुरुषों को सभी क्लास में रेल सफर करने के लिए 40 फीसदी छूट मिलती थी। रेलवे की तरफ से ये छूट लेने के लिए बुजुर्ग महिलाओं के लिए कम से कम उम्र अट्ठावन साल और पुरुषों के लिए 60 साल थी, लेकिन महामारी के बाद में इन्हें मिलने वाली सभी तरह की छूट खत्म कर दी गई है। यहाँ आपको बता दें कि पिछले साल रेलवे ने विभिन्न श्रेणियों के यात्रियों को कुल बासठ हजार करोड़ रुपए की सब्सिडी दी है। रेलवे अपने यात्रियों को पचपन प्रतिशत की रियायत देती है और पिछले वर्ष इस मद में बासठ हजार करोड़ रुपए खर्च हुए। रेलवे अपने यात्रियों को पचपन प्रतिशत की रियायत देता है, यानी रेलवे का खर्च अगर सौ रुपए है तो यात्रियों से सिर्फ पैंतालीस रुपए ही लिए जाते हैं। रेलवे भविष्य में सभी ट्रेनों में प्रीमियम तत्काल योजना की शुरुआत करने पर विचार कर रहा है। इससे रेलवे को कमाई बढ़ाने में मदद मिलेगी। मौजूदा समय में यह योजना देश की करीब अस्सी ट्रेनों में लागू है। बता दें कि इस स्कीम के तहत कुछ सीटें रिजर्व की जाती हैं, जिसे डायनेमिक फेयर प्राइसिंग के अंतर्गत जारी किया जाता है। अगर रेलवे से जुड़ी ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को सोशल मीडिया में ज़रूर शेयर करें। आगे आप किस टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं, कमेंट में ज़रूर बताएं। और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए हमारे फेसबुक पेज को फॉलो और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय हिंद।